तो दोस्तों लास्ट सेकंड वीडियो में हम सबने भारतीय नौसेना के Super Carrier को लेकर के बातचीत की थी, जहां पर मैंने आप सबको ये बताया था कि कैसे फ्रांस, यूके और यूएसए भारत को एक कैरियर के लिए जो क्रिटिकल टेक्नोलॉजीज है उनको देने के लिए तैयार है। और ये बात साफ है कि अगर भारत को ये सारी टेक्नोलॉजीज चाहिए तो इनके बदले हमको एक काफ़ी ज़्यादा बड़ा अमाउंट यहाँ पर पे करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप मान लीजिए इन टेक्नोलॉजीज़ को हम खुद से डेवलप करने में लगते हैं तो इसमें ये भी नहीं पता है कि भारत का कितना पैसा जाएगा और कितना समय यहाँ पर लग सकता है। तो यहाँ पर समय और साथ में पैसे को लेकर के कोई लिमिट नहीं होती है, तो इस कारण से अगर हमको कहीं से ये टेक्नोलॉजीज़ मिल जाती है तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है कि इन टेक्नोलॉजीज़ को इंपोर्ट कर लेना चाहिए। लेकिन इसी सब में हमने जो Emals सिस्टम है और साथ में एडवांस अरेस्टिंग गियर सिस्टम है, तो ये भारत, भारत के वैज्ञानिक और भारत की जो नौसेना है, इन तीनों के लिए बिल्कुल एक नई चीज़ यहाँ पर होने वाली है, क्योंकि भारत ने इससे पहले कभी भी एडवांस अरेस्टिंग गियर सिस्टम और साथ में जो Emals सिस्टम होते हैं इनका इस्तेमाल नहीं किया है। लेकिन अब यहाँ पर भारतीय नौसेना ने फाइनली जो एस्टिमेट लगाया है कि हमारे Super Carrier में कितना ज़्यादा अमाउंट हमको खर्चना पड़ सकता है, तो उसको लेकर के एक क्लियर पिक्चर यहाँ पर सामने निकल करके आई है। और साथ ही साथ ये हमारे आईएनएस विक्रांत से कितना ज़्यादा कॉस्टली होगा, यहाँ पर भी आप सबको एक साफ आइडिया मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले आप अभी से वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में जा करके जय हिंद कमेंट कर दीजिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले तो हमारा जो आने वाले समय में एक Super Carrier होगा जिसका डिस्प्लेसमेंट आप सबको पैंसठ हज़ार से लेकर के सत्तर हज़ार टन के आसपास देखने को मिल सकता है। तो इसमें भारत दो बड़े कंपोनेंट्स का इस्तेमाल करने वाला है जो कि हमारे लिए एकदम से नए होने वाले हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पर Emals सिस्टम का इस्तेमाल किया जाएगा। तो Emals सिस्टम के माध्यम से आप अपने जो फाइटर जेट होते हैं तो उनको पूरे पेलोड के साथ में, जैसे कि फ्यूल और जो वेपन्स होते हैं पूरे वेपन पैकेज के साथ में आप उनको यहाँ पर टेक ऑफ करा सकते हैं। इसके बाद में मान लीजिए आपको सर्विलांस के लिए अवॉक्स यानी कि ई टू हॉक आई जैसे प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करना है जो कि काफ़ी ज़्यादा हैवी होते हैं, तो इनका भी आप काफ़ी ज़्यादा आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इनका जो एक नौसेना होती है उनको एक काफ़ी ज़्यादा बड़ा बेनिफिट मिलता है। तो Emals सिस्टम का हमें ये फ़ायदा होता है। तो अगर आप भविष्य के नेक्स्ट जनरेशन के Emals सिस्टम की बात करते हैं यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एयरक्राफ्ट लॉन्चिंग सिस्टम की, तो यूएसए और साथ में यूके ये हमको देने के लिए तैयार है। और साथ ही साथ यहाँ पर Emals सिस्टम के लिए और एडवांस अरेस्टिंग गियर सिस्टम के लिए भारतीय नौसेना का ये एस्टिमेट है कि इन दोनों सिस्टम के लिए हमको लगभग वन बिलियन डॉलर का जो अमाउंट है वो यहाँ पर खर्च करना पड़ेगा। यानी कि अगर आप इसको रुपये के हिसाब से देखते हैं तो भारत को लगभग आठ हज़ार करोड़ तक का एक हैवी अमाउंट इसमें इन्वेस्ट करना पड़ेगा। और इसके बाद में ये एक कैटोबार टाइप कॉन्फ़िगरेशन में कैरियर होगा जिसकी मदद से भारतीय नौसेना की जितनी भी आवश्यकताएं हैं उनको पूरा किया जा सकता होगा। और यहाँ पर हमारे लिए सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये है इसकी टाइमलाइन, और साथ में हम अपने देश के अंदर पहले से एक चौवालीस हज़ार टन का आईएनएस विक्रांत तैयार कर चुके हैं। तो अगर आप इसकी टाइमलाइन को देखते हैं तो भारत को ये लगभग दो हज़ार अड़तीस के आसपास मिल पाएगा। तो इस कारण से यहाँ पर उस समय हमारे आईएनएस विक्रमादित्य का जो रिटायरमेंट का समय है वो भी काफ़ी ज़्यादा पास आ जाएगा। तो इस कारण से हम अपने पुराने कैरियर को एक नए और साथ में Super Carrier से यहाँ पर रिप्लेस कर सकते होंगे। साथ ही साथ यहाँ पर हम विक्रांत को लेकर के काफ़ी सारी टेक्नोलॉजीज़ को पहले से डेवलप कर चुके हैं, तो इसके चलते यहाँ पर इसको बनाने में जो समय है वो और ज़्यादा कम लगेगा। और अगर हमको यूएसए से Emals सिस्टम और साथ में एडवांस अरेस्टिंग गियर सिस्टम और यूके से एक इलेक्ट्रिक प्रोपल्सन सिस्टम यहाँ पर मिल जाता है तो इसे आप सब कह सकते हैं कि ये सोने के ऊपर सुहागे वाली बात हो जाएगी। तो कुल मिलाकर के भारतीय नौसेना का एस्टिमेट है कि इस पूरे कैरियर को बनाने में लगभग 5 बिलियन यूएस डॉलर तक का जो अमाउंट है वो यहाँ पर खर्च करना पड़ेगा। तो दोस्तों आमतौर पर हम एक जेट इंजन की कॉस्ट को लेकर के लगातार बातचीत करते हैं और यहाँ पर इसको बनाना कितना ज़्यादा डिफिकल्ट है यहीं से आप एस्टिमेट लगा सकते हैं कि आप एक Super Carrier को बनाएंगे तो उसको बनाने में आप सबको केवल 5 बिलियन यूएस डॉलर तक का अमाउंट खर्चना पड़ेगा। वहीं पर एक जेट इंजन में 5 से लेकर के 6 बिलियन यूएस डॉलर तक भी लग सकते हैं। तो यहीं से आप इमेजिन कर सकते हैं कि एक साइड तो हाथी जितना एक बड़ा Super Carrier है, वहीं पर एक साइड छोटा सा चूहे जितना जेट इंजन है। तो इससे आपको एक क्लियर आइडिया ये भी मिल चुका होगा कि कितना ज़्यादा एक जेट इंजन को बनाना कॉम्प्लेक्स होता है। इसी के साथ में यहाँ पर अगर आप बात करते हैं तो फ्रांस की, तो देखिए दोस्तों फ्रांस इस रेस में आप सब कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं थोड़ा सा पीछे हो चुका है, क्योंकि यहाँ पर फ्रांस केवल अपना जो इलेक्ट्रिक प्रोपल्सन सिस्टम होगा उसी को भारत को ऑफर कर रहा है। इसके बाद में इनके पास जो एडवांस अरेस्टिंग गियर सिस्टम है और साथ में Emals सिस्टम है, उनको लेकर के इनकी साइड से किसी भी प्रकार का ऑफर नहीं आया है। इसी के साथ में भारतीय नौसेना ने पहले से Emals सिस्टम और साथ में एडवांस अरेस्टिंग गियर सिस्टम को लेकर के यूके और यूएसए के साथ में बातचीत को भी शुरू कर दिया है। तो इस कारण से अब आप सब कह सकते हैं कि इस रेस में जो फ्रांस है वो थोड़ा सा पीछे हो चुका है। हालांकि ये चाहे तो भारत को और ज़्यादा टेक्नोलॉजीज़ को ऑफर करके इसमें कमबैक भी कर सकते हैं, जिससे कि इनको भी बिलियंस ऑफ डॉलर का जो फ़ायदा है वो यहाँ पर मिल सकेगा और भारत को इसके बदले में टेक्नोलॉजीज़ का एक्सेस मिल सकता है। तो दोस्तों ओवरऑल इस पूरी वीडियो के बाद अब आप सबको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप चैनल के ऊपर पहली बार आए तो प्लीज़ से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।